दोस्तों, आप सभी को मेरा नमस्कार। दोस्तों, गर्मियाँ आते ही आप सभी ने मार्केट में एक खट्टा मीठा सा फल देखा होगा। जी हाँ दोस्तों, ये फल है काफल का और uttarakhand का बड़ा फेमस फल काफल है। दोस्तों, हम सभी ने काफल का फल तो बड़े मज़े से खाया है, खट्टा मीठा फल गर्मियों में, लेकिन क्या हमें पता है कि इसके पीछे की कहानी क्या है जो uttarakhand में फेमस है? तो आइए सुनते हैं इस कहानी को। दोस्तों, कहानी वो इस प्रकार है कि गाँव में एक विधवा औरत थी और उसकी पाँच साल की, पाँच छः साल की बेटी होती है और वो गरीब दोनों किसी प्रकार से अपना गुजर बसर करते थे। एक बार उसकी माँ सुबह सवेरे जंगलों में घास के लिए गई और साथ में काफल भी तोड़ के लाई। बेटी ने काफल देखे तो बड़ी खुश हुई और उसको काफल खाने का मन हुआ, जैसे हम सभी को गर्मी में काफल खाने का मन होता है। तो उसकी माँ ने कहा, बेटी तू इसको देखना और जब मैं खेत से वापस आऊँगी तो हम दोनों शाम को बैठ के काफल खाएंगे। तो माँ ने उसकी जो काफल की टोकरी में काफल रख दिए, एक कपड़े से ढक दिए और दिन भर काफल का इंतज़ार करती रही। वो बेटी जो थी दिन भर काफल का इंतज़ार करती रही और बार बार जो उसके टोकरी के कपड़े थे उसके जिसको ढका हुआ था उसको बार बार उठा के देखते रही। और लेकिन वो दोस्तों एक आज्ञाकारी बच्ची थी और बिना माँ की परमिशन के एक भी काफल खाना उसको मंजूर नहीं था और उसकी वो कल्पना भी नहीं कर सकती थी और नहीं चखा। और उसने सोचा जब माँ आएगी तब मैं खाऊंगी। आखिरकार माँ आई और माँ बच्ची दौड़ के माँ के पास गई कि माँ आप काफल खाएं। तो माँ ने कहा, थोड़ा सांस तो लेने दे छोरी। माँ बोली। माँ ने फिर काफल की टोकरी निकाली और उसका कपड़ा उठा के देखा, अरे काफल थोड़े कम कैसे हो गए, क्या तूने खाए? उसने कहा, नहीं माँ मैंने तो नहीं खाए। लेकिन गर्मी का मौसम, दिमाग पहले से गर्म था, माँ समझ कुछ कह पाती तो भूख, उसने सोचा कि बेटी ने कुछ काफल खाए हैं और उसको बेटी के झूठ बोलने पर गुस्सा आ गया और उसने एक ज़ोर से थप्पड़ दे मारा। लेकिन उसी थप्पड़ से बच्ची नीचे गिर गई और उसने कहा, माँ मैंने तो नहीं काफल खाए, मैंने नहीं चखे माँ, कहते हुए उसने अपने प्राण छोड़ दिए। माँ का जो गुस्सा था वो थोड़ी देर में जब उतरा तो उसको लेके वो गोद में लेके प्रलाप करने लगी और ये क्या हो गया, दुखियारी का एकमात्र सहारा था, तो उसने अपने हाथ से ही ख़त्म कर दिया और वो भी तुच्छ काफल के खातिर, जिसके लिए वो काफल लाई थी। अगर वो खा भी लेती तो क्या होता, लेकिन वो उसने टोकरी देखी और वो टोकरी जब धीरे धीरे शाम को जब ठंडाहट बढ़ने लगी तो जो टोकरी का साइज़ था वो वापस से दोबारा से अपने आप हो गया, क्योंकि दिन भर की गर्मी के बाद जो काफल का मॉइस्चर था वो उड़ गया और जब शाम को ठंडाहट हुई तो दोबारा से वो अपने साइज़ उसने रिगेन कर लिया। तो अब माँ को समझ में आ गया कि ये काफल उसने नहीं खाए, लेकिन वो भी रोती रोती पीटती मर गई। लेकिन अब दोस्तों मज़े की बात यह है, अब कहते हैं कि वो दोनों जो पक्षी थे माँ बेटी, वो मर के पक्षी बन गए। और जब काफल पकते हैं तो एक पक्षी बड़े बड़े करुण भाव से कहता है, kaphalpako मीनी चाखो। इसका मतलब है काफल पके हैं पर मैंने नहीं चखे। तभी दूसरा पक्षी चित्कार कर उठता है, पुरपुतई पुर, पुरपुतई पुर पुर, मतलब पूरे हैं बेटी, पूरे हैं। इसी से हम कहते हैं दोस्तों, ये फल जितना टेस्टी है वो एक हमें शिक्षा भी देता है कि अपने क्षण भर के आवेश के लिए, गुस्से के लिए हमें कोई भी ऐसा कदम नहीं उठाना चाहिए जिससे हम ज़िंदगी भर पछतावा कर चुके, पछतावा करें। क्योंकि दोस्तों कहते हैं ना, अब पछताए क्या होत जब चिड़िया चुग गई खेत। तो दोस्तों जब हम अपने जो कार्यों पे जो पछताएं, उससे बेहतर है कि हम अपने कार्यों को ही उस हिसाब से करें जो कार्य हम अपने पूरे होश और हवास में कर सकते हैं। तो दोस्तों जिन जिन ने ये काफल का फ्रूट नहीं खाया है तो मैं उनसे रिक्वेस्ट करूँगा कि ये काफल का फ्रूट खाएं और इस कहानी का भी आनंद लें और सोचें, समझें और इस कहानी को अपने जो इस फ्रूट का टेस्ट है उस टेस्ट के को लेने के साथ साथ इस कहानी से जो हमें शिक्षा मिलती है उस कहानी की शिक्षा को भी हम अपने जीवन में उतारें, जिससे कि इस फ्रूट को खाने का मज़ा दोस्तों दुगना नहीं चौगुना हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको कहानी पसंद आई होगी। तो आप सभी इस गर्मी में काफल का एंजॉय करें। धन्यवाद।